दोस्तो समर्स्लैम 23 में मैच के दरा ट्रावल चीप रोमनेक्स हो गया इंजर्ड रिपोर्ट में वहा बहुत बढ़ा खुला सा तो आज के इस वीडियो मुशी के बारे में करेंगे बाद तो वीडियो काफे इंट्रेस्टिंग हो गया वीडियो के अंतक बने रहें दोस्तो समर्स्लैम 23 में जेउस्ठो और रोमन रेंक्स के बीच अंडिस्प्टे डलो डी यूदिपर्स चेंपेंशिफिफ के लिए बहुत ही जब्रदस मैच हुआ था दोस्तो इस मैच में कभी जे उसो भारी पड़ रहे थे रोमन रैंक्स के उपर तो कभी रोमन रैंक्स भारी पड़ रहे थे जे उसो के उपर और मैच स्टार्टिंग से ही बहुत अच्छा जा रहा था और जे एंड रोमन ने तरद रखे वेपन भी यूज किये जैसे कि केंडो स्टीक चैट टेवल और जब जे उसो ओडियंस के बीच में चले गए तब यह बात तो सबको पता था कि सोलो भी इस मैच में इंबॉल्ब ह होंगे और सोलो ने आकर जे उसो को बटेवल तोड़ा और वो रोमन रेंक्स के काने पर जे उसो को रिंग के अंदर घसीट कर ले गए ताकि यह दोनों मिलकर जे उसो का पिनफॉल करवा सके पर जब रोमन नेक्स एंड सोलो अपना अपना फिनिसर देने का ट्रैक कर रहे जे उसो को तब जे उसो ने सोलो को दका दे दिया और रोमन रेंक्स ने गलती से इसपेर लगा दिया सोलो को और जब रोमन एंड सोलो के भी टेंशन होने लेगी तब उसका फैदा उठा कर जे ने रोमन को इसपेर देकर बरिकेद तोड़ा और उसके बास सोलो के उपर भी सूपर किक भी लगा दिया और रोमन ने फिर एसफेर देगर इस मैच को जीत कर अपना टैटल रिटेन किया दोस्तों 36 मिनट तक चलाई यह मैच बहुत ही जवर्दस था क्योंकि दोनों ही स्टार के रिंग के आसपास पड़ी सभी चीजों का यूच एक दूसरे परहावी होन नहीं आई है इसके बावजूद भी डव मेलेज़ाने ट्रावल चीप के नेक्स्ट एसमागडाउन सो में देखने की समभावना जता आई है तो दोस्तों आपको क्या लगता है नेक्स्ट विक के स्मागडाउन में रोमनेक्स आएंगे या फिर नहीं आप में एक प्यारा स कॉमेंट करके जरूर बताए तो दोस्तों इस वीडियो में इतना है तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में